मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज फिर E V S की एन सी ई आर टी को देखेंगे, यानी E V S N C E R T class third की और हमने फोर्थ की देखी, यानी आज हम क्लास फोर्थ की जो इलेवन चैप्टर है उसे देखेंगे एन सी ई आर टी के नोट्स। और ये जो यानी क्लास फोर्थ की एन सी ई आर टी की आपकी प्लेलिस्ट भी बन गई है, तो आप उसमें भी जाकर चैप्टर वन से लेकर दस तक देख सकते हैं। आज हम देखेंगे चैप्टर ग्यारह। चलिए तो चैप्टर ग्यारह देखते हैं। चैप्टर ग्यारह क्या कहता है आपका। चैप्टर क्या कह रहा है, ग्यारह क्या कह रहा है, फुलवारी के बारे में बता रहा है। तो इसमें हम देखते हैं क्या कहता है। कह रहा है उत्तराखंड में पहाड़ियों के बीच एक ऐसा ही जगह है जहाँ पर फूल ही फूल हैं और उसे क्या कहते हैं, यह फूलों की छत कहलाता है। यानी कि फूलों की छत वाला जो क्वेश्चन है, उत्तराखंड वाला क्वेश्चन है, ये वाला पूछा गया है कि आपसे पूछा जाता है कि फूलों की छत किसे कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड को कहते हैं। और ये क्वेश्चन आपका यूपी टेट में भी और उत्तराखंड के टेट में भी और कहीं, यानी कि बहुत से स्टेट टेटों में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया। सी सी टेट में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका ध्यान रखना। बिहार में मधुबनी नाम का, यानी कि मधुबनी नाम का एक ज़िला है और वहीं पर एक क्या है, मधुबनी पेंटिंग होती है। मधुबनी पेंटिंग के बारे में आपसे पूछा जाता है और इसमें क्वेश्चन इस तरह पूछे जाते हैं कि निम्न में से कौन सा सही है, क्योंकि उसमें मधुबनी ज़िले का नाम भी आ जाएगा, मधुबनी ज़िला बिहार में यही पूछ लिया जाएगा और मधुबनी पेंटिंग के बारे में भी जिक्र कर दिया जाएगा। जैसे कि है मधुबनी एक चित्रकला है, यह त्योहारों और खुशी के माहौल पर घर में की दीवारों पर आंगन में बनाई जाती है। क्या बनाई जाती है? घर के आंगन में। और इसे किसके लिए, किससे बनाया जाता है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, पूछा जाता है चावलों से, यानी कि चावलों को गोल को रंग मिलाकर उसमें यानी कि खास तरह के रंग होते हैं, किससे, जो नील, हल्दी, फूलों आदि के रंगों को इस्तेमाल करके बनता है। इसमें क्या चित्र चित्र किसके, इंसानों के, जानवरों के, पेड़ के, फूल के, पंछी के, मछली आदियों के जो जीवित जो जानवर है उनके चित्रों को दर्शाया जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए और ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है CTET में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। कचनार के फूलों की सब्जी उत्तर प्रदेश में खाई जाती है, तो ये कचनार वाला उत्तर प्रदेश वाला, यानी कि ये यूपी टेट का क्वेश्चन है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। केले के फूलों की सब्जी केरल में खाई जाती है। सहजन, चलिए आगे देखते हैं। सहजन के फूलों की पकौड़ियाँ महाराष्ट्र में खाई जाती है। उत्तर प्रदेश में कन्नौज जिले में इत्र के लिए मशहूर है और ये कन्नौज जिले वाला भी आपके यूपी टेट में कई बार पूछा गया है। सर्दी में त्वचा जो त्वचा होती है वो फटने के लिए गुलाब जल में ग्लिसरीन को बराबर मात्रा में मिलाकर सी, शीशी में भर के रखने से उसे एक बूंद भर क्या करना चाहिए, उसमें नींबू डालकर उसे इस्तेमाल करना चाहिए, इससे आपकी स्किन नहीं फटती। और ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है CTET में।
ठीक है, तो ये था आज का चैप्टर यानी फुलवारी चैप्टर था, और इसमें जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने आपको बता दिए। और कहीं ना कहीं जो CTET की जो लिए जो ई वी एस की एन सी ई आर टी है, ई वी एस की एन सी ई आर टी में सारे क्वेश्चन यानी कि जो नोट्स बनाए गए हैं वो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। और जो प्रीवियस ईयर के Question paper है उन्हें ज़रूर देखते रहना, क्योंकि अगर प्रीवियस ईयर के Question paper किसी को चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.